तो दोस्तों आज है 28 जनवरी 2024 अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे बाजार में ओपन होने जा रहा है एक बहुत ही शानदार मेन लाइन आईपीओ, जहां पे आपका पैसा दुगना होने का पूरा पूरा चांस है। आइए देख लेते हैं इस कंपनी के बारे में थोड़ा डिटेल में कि कंपनी कौन सी सर्विस प्रोवाइड करती है या कौन सी प्रोडक्ट है। उसके साथ साथ कंपनी की बैलेंस शीट चेक करेंगे बहुत अच्छे से, क्या उसमें ग्रोथ है, मार्जिन कितना है, नेट प्रॉफिट कितना है, सब कुछ डिटेल में। साथ में आईपीओ का डिटेल एनालिसिस करेंगे और उसके साथ साथ grey market premium latest update check करेंगे इस वीडियो पे। उसके साथ साथ फाइनली क्या आपको इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या इग्नोर करना चाहिए। आइए शुरू से शुरुआत करते हैं। कंपनी कौन सी सर्विस या कौन सी प्रोडक्ट अपने कस्टमर्स को प्रोवाइड करते हैं। तो देखिए सबसे पहले कंपनी का नाम है BLS E service limited. तो यहाँ पे मेंशन किया इनकॉर्पोरेटेड इन अप्रैल 2016, तो मतलब बहुत पुराने कंपनी नहीं है। BLS E service limited is a digital service provider that offer business correspondence service to major banks in India. Okay, assisted e-service and e-governance service at the grassroots level in India. तो कंपनी मेनली तीन प्रकार की जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं। सबसे पहला जो सर्विस है बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट सर्विस, दूसरा हो गया आपका असिस्टेड ई सर्विसेज, तीसरा हो गया आपका ई गवर्नेंस सर्विस। चलिए आपका जो दुविधा है उसको थोड़ा आसान कर देता हूँ, मैं आपको सीधा लेके चलता हूँ कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा, जैसे ही आपने कंपनी का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करेंगे कुछ इस प्रकार की एक पेज ओपन हो जाएगा। नीचे एक्चुअली आपको बहुत सारे कंपनी की नाम, लोगो वगैरह दिख जाएगा। तो एक्चुअली कंपनी करता क्या है कि ये जो सारे कंपनी में, जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, यहाँ पे आईआरसीटीसी की यहाँ पे आपको लोगो दिख रहा है। तो अगर आपको आईआरसीटीसी के थ्रू कोई भी ट्रेन टिकट बुक करना है या बस टिकट बुक करना है तो आप चाहे तो पेमेंट जो है इस कंपनी की पोर्टल से या जो ऐप है उसके थ्रू कर सकते हो, या आप बोल सकते हो कि फ्लिपकार्ट ई कॉमर्स हो गया, ये देखिए अमेज़न की ई कॉमर्स हो गया, वीडियो कंसल्टेंट हो गया, इंश्योरेंस यहाँ पे पे कर सकते हो, ऑल टाइप की जो फ़ोन रिचार्ज है वो कर सकते हैं आप। जैसे कि आप देख सकते हो नेपाल मनी ट्रांसफ़र, यानी जो पड़ोसी देश है वहाँ पे मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं आप, ठीक है। उसके साथ साथ देखिए पैन कार्ड सर्विसेज हो गया, ट्रैवल टिकट बुकिंग यहाँ पे कर सकते हैं, या पासपोर्ट या वीज़ा एप्लीकेशन भी यहाँ पे आप कर सकते हो। बेसिकली यहाँ पे आप बोल सकते हो एक टाइप का बहुत ही डाइवर्सिफाइड कंपनी का बिजनेस है, मतलब ऑल किस्म की जो पेमेंट्स है वो आप इस कंपनी की जो पोर्टल है या वेबसाइट है या ऐप है उसके थ्रू आप कर सकते हो। मतलब बहुत ही यूनिक टाइप की एक बिजनेस मॉडल है कंपनी का, ठीक है। बी टू सी हो गया, बी टू बी हो गया, डायरेक्टली दोस्तों आप ये आप कर सकते हो। तो देखा जाए इस पर्टिकुलर सेक्टर में ना एक और शानदार कंपनी बाजार में लिस्टेड है, उसका नाम है क्या, पेटीएम। बट वो कंपनी और इस कंपनी में एक फ़र्क है। क्या फ़र्क है? वो कंपनी मतलब पेटीएम है आपका लॉस मेकिंग कंपनी, एक लॉस कंपनी। वही अगर हम बात करें ये जो कंपनी है जिसका नाम है BLS E service, ये दोस्तों एक बहुत ही प्रॉफिटेबल कंपनी है। आइए तो कंपनी का बिजनेस मॉडल में भी आपको समझ आ चुका है। बेसिकली हर किस्म की जो पेमेंट्स वगैरह वो आप इस कंपनी के पोर्टल या ऐप के थ्रू कर सकते हो। आइए अब हम बात करेंगे कंपनी की। देखिए बिजनेस मॉडल अच्छा होना बड़ी बात नहीं है, वो तो पेटीएम का भी है। तो कंपनी की बैलेंस शीट अच्छे से हम चेक करेंगे कितना ग्रोथ है कंपनी अलग अलग फाइनेंशियल ईयर वाइज। तो देखिए आपके सामने मैंने ओपन किया पहले तीन financial year, financial year 21, 22, financial 23 और फाइनेंशियल 24 जो भी प्रेजेंट फाइनेंशियल ईयर चल रहा है उसका फर्स्ट हाफ एच वन मतलब फर्स्ट हाफ। तो रेवेन्यू की बात करें फाइनेंशियल ईयर 21 पे कंपनी टोटल रेवेन्यू जनरेट किया था 64.49 करोड़ रुपीस। फाइनेंशियल ईयर 22 की बात करें इंक्रीज हो गया 96.70 करोड़ रुपीस। 23 में दोस्तों मैसिव ग्रोथ हमें देखने को मिला, सीधा सीधा दुगने से भी ज़्यादा, ऑलमोस्ट ढाई गुना से ज़्यादा कंपनी यहाँ पे ग्रोथ रखा 243.06 करोड़ रुपीस। और इस बार फाइनेंशियल ईयर 24 की फर्स्ट हाफ मतलब दो क्वार्टर मिला के टोटल एक सौ छप्पन करोड़ से ज़्यादा कंपनी टोटल रेवेन्यू जनरेट कर लिया। और बेस्ट बात मुझे क्या लगा मालूम है, आइए दिखाता हूँ। देखिए कंपनी का जो नेट इनकम है ना, नेट प्रॉफिट, उसमें मैसिव ग्रोथ देखने को मिला। तीन करोड़ था, तीन करोड़ पंद्रह लाख, फिर देखिए बढ़ते हुए पाँच करोड़ अड़तीस लाख पे पहुंच गया, फिर देखिए बीस करोड़ से ज़्यादा। और आज की रेट पे कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है सिर्फ फर्स्ट हाफ मतलब दो क्वार्टर मिला के ही साढ़े चौदह करोड़ क्रॉस कर चुका है। बेस्ट पार्ट यह है कि कंपनी अपने मार्जिन को दोस्तों हल्के में नहीं ले रहा है, जबकि दूसरे कंपनी में देखा कि थोड़ा बहुत जब ग्रोथ हो रहा है ना मार्जिन को हल्का छोड़ देता है, बट ये कंपनी मार्जिन बहुत रैपिड इंक्रीज हो रहा है। पहले था देखिए 21 फाइनेंशियल ईयर पे 4.88, फिर देखिए फाइनेंशियल ईयर 22 में बढ़ के हो चुका है 5.56, फिर देखिए और ज़्यादा बढ़ गया 8.36, और आज की डेट पे अगर हम बात करें 9.40, मतलब जिसको आप बोल सकते हो एक टाइप का डबल ए प्लस, इसे तो मैं बोलूँगा डबल ए प्लस, जो कि बैलेंस शीट कंपनी बहुत अच्छा यहाँ पे ग्रोथ रखा। आइए अब देखिए कंपनी का बैलेंस शीट तो बहुत अच्छा है। आइए अब देख लेते हैं ये कंपनी जो आईपीओ लॉन्च किया है उसमें जो इशू प्राइस रखा है तो कितने वैल्यूएशन पे एक्चुअली ऑफर किया जा रहा है, ठीक है, इन्वेस्टर्स को। आइए तो ईपीएस की बात करें, earning per share financial year 21 पे था 0.52, फाइनेंशियल ईयर 22 में और बढ़ गया 0.89, फाइनेंशियल ईयर 23 की बात करें 3.02 पे पहुंच चुका है। बट पी रेशियो मुझे लगा थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। बाकी दोस्तों आपका क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। जो इस आईपीओ में लोअर प्राइस बैंड रखा है उसका पी रेशियो है 42.72 और जो अपर प्राइस बैंड यहाँ पे सेट किया है इस आईपीओ में उसका पी रेशियो है 44.70। अब देखिए ये तो बेस प्राइस हो गया, मतलब जो भी इशू प्राइस है इसके ऊपर प्रीमियम भी ऐड होगा, क्लियर हो चुका है ना। ग्रे मार्केट प्रीमियम भी और भी अच्छा चल रहा है तो इसके ऊपर प्रीमियम भी ऐड होगा। तो मतलब जब ये लिस्ट होगा, अगर डबल प्राइस में भी लिस्ट होता है तो करीब करीब इसका पी रेशियो जो है ना बढ़ते बढ़ते इसका दुगना हो जाएगा। मेरे बात को पकड़ने की कोशिश कीजिए, ये जो पी रेशियो आपको दिख रहा है आज जो इसका इशू प्राइस है उसके ऊपर बेस करके जब प्रीमियम ऐड होगा इसका ऑलमोस्ट दुगना हो जाएगा, ठीक है। तो मुझे लगा कि ये आईपीओ थोड़ा सा एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे जो कि ऑफर किया जा रहा है मार्केट को। बाकी देखिए अगर कंपनी अच्छा रहा तो ऑब्वियसली लोग खाएगा, मतलब चल जाएगा, ठीक है। आर ओ एन डब्ल्यू की बात करें, return on net worth percentage भी बहुत अच्छा है, मतलब इसको आप कहीं से भी खराब कंपनी बोल नहीं सकते। हर एक सेगमेंट में देखिए कंपनी टॉप नॉच है। और सबसे एक और अच्छी चीज़ मुझे लगा था कि आर ओ सी के अंदर भी ग्रोथ हुआ, सब कुछ ठीक ठाक है। देखिए आर ओ सी उनतीस था, अट्ठाईस फिर तीस पर पहुँच चुका है, बट कंपनी की मैनेजमेंट इतना सॉलिड है, इतना स्ट्रॉन्ग है ना। डेट पर इक्विटी रेशियो पहले देखिए वन पॉइंट वन फोर का था, उसके बाद देखिए वन पॉइंट जीरो वन, और आज की डेट पे देखिए एकदम ना के बराबर। अब देखिए कंपनी जैसे जैसे प्रॉफिटेबल बन रहा है ना, कंपनी के मैनेजमेंट जो है सबसे पहले डेट को चुका रहा है। ये सबसे बेस्ट पार्ट मुझे लगा, क्योंकि अक्सर हमने देखा कि लोग डेट के बाद डेट, डेट के बाद डेट, मतलब ये जमता जाता है और बाद में जाके एक डेट की मतलब पहाड़ में हो जाता है कंपनी के सर पे। तो ये कंपनी इस मामले में बहुत आगे निकल गया। पहले जो भी डेट था उसको देखिए कर्जा था, कर्जा को धीरे धीरे करके चुका दिया और आज की डेट में ऑलमोस्ट ना के बराबर कर्जा हो चुका है। तो मतलब देखा जाए कंपनी की मैनेजमेंट जो है बहुत अच्छा सॉलिड मैनेजमेंट है। आइए तो कंपनी के बारे में तो हमने थोड़ा बहुत देख लिया, बैलेंस शीट चेक कर लिया, बात करेंगे इस आईपीओ के बारे में। बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो रोज़ पाने के लिए। तो ये आईपीओ बाजार में ओपन होगा थर्टीएथ जनवरी, मतलब परसों मंगलवार से थर्टीएथ, थर्टी फर्स्ट, फर्स्ट फरवरी ये आईपीओ का क्लोजिंग डेट है। तीन दिन का आईपीओ रहेगा। फेस वैल्यू की बात करें दस रुपये फेस वैल्यू वाला शेयर है, ये अच्छी पार्ट है। प्राइस बैंड की बात करें एक सौ उनतीस रुपये lower price band, upper price band एक सौ पैंतीस रुपये। तो मतलब इसके बीच में कोई भी प्राइस को पकड़ के आप चाहे तो इसमें बिडिंग कर सकते हो। बट हाँ, मैं आपको प्रेफर करूंगा हमेशा कट ऑफ प्राइस में क्लिक करना, या तो जो अपर प्राइस बैंड रखा गया एक सौ पैंतीस उस पर बिडिंग करना, क्योंकि इसका प्रीमियम काफ़ी हाई चल रहा है। लॉट साइज की बात करें, एक मेन लाइन आईपीओ है तो जिसके कारण इसका लॉट बहुत ज़्यादा नहीं है। एक लॉट के लिए आपको टोटल एक सौ आठ क्वांटिटी का शेयर ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा, यही इसका मिनिमम ऑर्डर लॉट है। और अगर आपको दो लॉट करना है इंटू टू, थ्री लॉट करना है तो इंटू थ्री, तो इसी रेशियो में आपको एक्चुअली ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा। टोटल इशू साइज की बात करते हैं कि बहुत बड़े कंपनी नहीं है, फिर भी आईपीओ का साइज तीन सौ दस करोड़ के आसपास है और जिसमें completely fresh equity share add किया जाएगा। मतलब कंपनी की जो प्रोमोटर है कोई भी अपना स्टेक सेल नहीं करेगा वाया ओ एफ एस, तो मतलब तीन सौ दस का ही फ्रेश इक्विटी शेयर ऐड होगा और ये इसका आईपीओ का साइज है। इशू टाइप की बात करें, book build issue type IPO जब बाजार में लिस्ट होगा, एनएससी बीएसई दोनों ही एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होगा। बट एक चीज़ मैं बोलूँगा रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है कि इसमें ज़्यादा जो शेयर्स है ना क्यूआईबी कैटेगरी के लिए आपको मतलब ऑफर किया जा रहा है टोटल सेवेंटी फाइव परसेंट और रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए सिर्फ और सिर्फ दस परसेंट शेयर ही एलोकेट किया है, बाकी एच एन ए के लिए टोटल पंद्रह परसेंट। तो ये हमने देखा थोड़ा बहुत नेगेटिव पार्ट है कि अक्सर हमने देखा मेन लाइन आईपीओ पे पैंतीस परसेंट तो ऑफर किया जाता है रिटेल को, बट यहाँ पे आ, हो सकता है ये देखा आईपीओ के ऊपर बेस करके कंपनी अच्छा कंपनी है तो जिस वजह से सिर्फ और सिर्फ दस परसेंट ही ऑफर किया जा रहा है। चलिए अब हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह, जैसे कि आईपीओ ऑलरेडी हमने देख लिया ओपन होगा थर्टीएथ को, मतलब ट्यूसडे मंगलवार के दिन, और ये आईपीओ क्लोज होगा फर्स्ट फेब। तीन दिन का आईपीओ, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, थर्सडे फर्स्ट फेब ये आईपीओ का क्लोजिंग डेट है। बेसिक अलॉटमेंट मतलब आपको अलॉटमेंट मिला या नहीं मिलेगा, रिजल्ट आपको मालूम पड़ेगा सेकेंड फेब के दिन।
और आपका जो रिफंड है फिफ्थ फेब मतलब मंडे के दिन आ जाए, बट इंस्टेंटली आ जाता है, ये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। आपकी जो शेयर है अगर आपको आईपीओ में अलॉटमेंट मिल गया, शेयर क्रिएट हो जाएगा सोमवार के दिन ही, मतलब नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक, ठीक है, फिफ्थ फेब के दिन। और ये आईपीओ बाजार में लिस्ट होगा आपके ट्यूसडे यानी सिक्स फरवरी 2024 को। बाकी देखिए जो लोग इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहते हैं या अप्लाई करने के लिए सोच रहे हैं उनके लिए मैं बोलूँगा कि कोशिश कीजिए आपका जो मैंडेट अप्रूवल शाम के पाँच बजे के पहले ही कर देने की, क्योंकि इसका जो डेडलाइन है वो पाँच बजे तक ही है। बाकी बात करें रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी, जैसे कोई भी रिटेल इन्वेस्टर्स अगर इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहते हैं मिनिमम एक लॉट तो करना ही पड़ेगा, because ये इसका मिनिमम ऑर्डर लॉट है। उनके लिए टोटल एक सौ आठ क्वांटिटी के शेयर ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा। टोटल जो पैसा आपका ब्लॉक होगा चौदह हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये। मैक्सिमम कोई भी रिटेल इन्वेस्टर्स एक सिंगल अकाउंट से मैक्सिमम तेरह लॉट अप्लाई कर सकते हैं, उनके लिए टोटल चौदह सौ चार क्वान्टिटी के शेयर और प्लेस करना पड़ेगा। पैसा टोटल जो ब्लॉक्ड होगा एक लाख नब्बे हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये। बाकी बात करें आज की डेट पे कंपनी की जो प्रोमोटर है उनके पास मेजोरिटी ऑफ स्टेक है 93.80%। अब चलिए आईपीओ के बारे में हमने देख लिया, सारे डिटेल वगैरह, डेट वगैरह, प्राइस वगैरह, सारे जो आईपीओ का साइज है। अब बात करेंगे अल्टीमेटली GMP कितना चल रहा है, यानी ग्रे मार्केट प्रीमियम, क्योंकि इसके ऊपर बेस करके एक्चुअली आपको जो कि लिस्टिंग मिलेगा अच्छा खासा। तो देखिए ये जो अपडेट मैं आपको शेयर कर रहा हूँ ना, ये एक दिन पहले का, मतलब ये जो वीडियो है ये मैं एक दिन पहले ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ। हो सकता है कि पॉसिबिलिटी जब ये वीडियो मैं पब्लिश कर दूँ, ठीक है, तब इसका प्रीमियम और भी इंक्रीज हो सकता है, क्योंकि क्रेज़ काफ़ी ज़बरदस्त है। मैं दो दिन पहले भी देख रहा था, इसका जो प्रीमियम चल रहा था ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट के आसपास, आज देखिए बढ़ते बढ़ते सौ परसेंट क्रॉस कर चुका है। और I think कि आप लोग अच्छे से समझ गए कि क्यों इसका प्रीमियम इतना बढ़ चुका है, because बहुत ही डिमांडिंग सेक्टर है, बहुत ही हाई ग्रोथ सेक्टर है। और सबसे बेस्ट पार्ट यह है कि कंपनी हाईली प्रॉफिटेबल है, एक ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी बन चुका है, जो कि पहले डेट था कंपनी के ऊपर, ठीक है। और कंपनी मैनेजमेंट काफ़ी तगड़ा है। तो इशू साइज था एक सौ पैंतीस का, प्रीमियम चल रहा है एक सौ बावन रुपये का, यानी इसका जो परसेंटेज ऑफ प्रीमियम एक सौ बारह परसेंट पे पहुंच चुका है। तो I think कि ये प्रीमियम जो है और भी इंक्रीज हो सकता है, मेरे अकॉर्डिंग और भी इंक्रीज होना चाहिए अगर मार्केट की सेंटीमेंट जो है सब कुछ ठीक ठाक रहा तो। खैर वो तो मैं आपको अपडेट दे दूंगा रात में। अब बात करेंगे क्या आपको इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या नहीं चाहिए। तो देखिए सबसे पहली बात, कंपनी की जो फाइनेंशियल स्टेटस है वो बहुत ही अच्छा है। उसके बाद कंपनी की वैल्यूएशन थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, बट वो उतना मैटर नहीं करते, बाद में चाहे तो ठीक है वो ड्रॉप भी हो सकता है कंपनी का अगर और अच्छा प्रॉफिट हुआ। तीसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि कंपनी का जो सॉरी आईपीओ का जो प्रीमियम चल रहा है, ग्रे मार्केट प्रीमियम, वो भी काफ़ी हाई चल रहा है। तो ये सारे जो पॉइंट्स है, कंपनी अच्छा कंपनी है, ऑब्वियसली ग्रोथ कंपनी है, डिमांडिंग सेक्टर है, इसके ऊपर बेस करके मैं आपको बोल रहा हूँ कि मेरे तरफ से अप्लाई करने का राय है, बट स्टिल आप भी अच्छे से इसको ऊपर स्टडी करना, प्रॉपर एनालाइज करना, उसके बाद देखिए इन्वेस्ट करना या अप्लाई करना ना करना कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। क्लियर? ओके, तो फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।